नमस्कार दोस्तों, आज एक महत्वपूर्ण मुद्दे पर बातचीत करने के लिए ये लाइव, और मुद्दा है कोरोना, मुद्दा है ये सिचुएशन। जिस तरह के हालात पूरे देश में पैदा होते जा रहे हैं वो बेहद चिंताजनक है, चिंताजनक बन गए हैं। अस्पतालों में बिस्तर नहीं है, ऑक्सीजन की कमी है, डॉक्टर कितने हैं, नर्स कितनी हैं, और जो सिचुएशन पैदा हो गई है वो बहुत डराने वाली है। आज दोपहर में मैं डॉक्टर कुमार विश्वास का एक ट्वीट देख रहा था, एक बयान देख रहा था, और वो बयान था जाने माने गीतकार डॉक्टर कुंवर बेचैन, जो हमारे भी मित्र हैं, वो गाजियाबाद में रहते हैं और अपने जीवन काल में उन्होंने इतना कुछ लिखा है, इतनी पुस्तकें लिखी हैं, इतनी कविताएं लिखी हैं, उनकी बहुत सारी डॉक्यूमेंट्रीज वगैरह हैं, उनके बहुत सारे गीत बहुत चर्चित हैं। वो और उनकी धर्मपत्नी दोनों कोविड-19 की चपेट में आए और लक्ष्मी नगर के किसी नर्सिंग होम में थे, प्राइवेट नर्सिंग होम में थे। वहाँ पर उनकी स्थिति बिगड़ रही थी, ऑक्सीजन की और वेंटिलेटर की ज़रूरत महसूस हुई। और ख़ुद अगर कुमार विश्वास की बातों पर हम जाएं तो वो सारी रात लगे रहे, कहीं किसी अस्पताल में जहां वेंटिलेटर हो ऐसी व्यवस्थाएं नहीं हो पा रही थी। फिर उन्होंने जब अपील की तो पूर्व केंद्रीय मंत्री और जो नोएडा में जिनका अस्पताल भी है, डॉक्टर महेश शर्मा, उनके प्रयासों से डॉक्टर कुंवर बेचैन को उधर शिफ्ट किया गया।
ऐसे कई लोग हैं जिनको मैं व्यक्तिगत रूप से जानता हूं और जो कष्ट में हैं, जिनके लिए व्यवस्थाएं नहीं हो पा रही हैं। अस्पतालों में हालात जिस तरह के हैं और चिकित्सकों का जिस तरह का अभाव है, उससे ये जान पड़ता है कि जो सिचुएशन शुरू में क्रिएट हुई थी उनसे हम लोगों ने कोई सबक सीखा नहीं एक्चुअल में। अगर वास्तव में सबक सीखा होता, ठीक है तैयारियां हुई हैं, ये भी ठीक है कि पीएम केयर की जो स्थापना की गई थी उससे बहुत बड़ी संख्या में वेंटिलेटर भी आए, दूसरे उपकरण भी खरीदे गए और वो तब काम भी आए। लेकिन उसके बाद जब एक बार लगा कि कोरोना से देश ने, हमने जंग जीत ली है, तब ऐसा लगता है कि राज्य सरकारें भी, पॉलिटिकल पार्टियां भी, जो दूसरे लोग थे वो भी पूरी तरीके से लापरवाह हो गए, ढीले पड़ गए। उनको लगा कि अब कुछ और करने की आवश्यकता ही नहीं है। अब ये ब्लेम गेम करना कि साहब इसके लिए कौन जिम्मेदार है, कौन जिम्मेदार नहीं है, मेरे विचार से ये वो समय नहीं है। ज़रूरत इस बात की है कि इन सिचुएशंस को कंट्रोल किया जाए। ये तो हम जानते हैं कि हमारे अस्पताल तैयार नहीं है, ये तो हम जानते हैं कि चिकित्सकों की भी कमी है। जो संसाधन, जो ज़रूरतें होनी चाहिए वो भी नाकाफ़ी दिखाई दे रही है, अनुपलब्ध है। अभी शाम को मैं एक खबर देख रहा था कि जो ऑक्सीजन की भयंकर कमी है, और ये कमी हर जगह है, और महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री ने तो इसके लिए प्रधानमंत्री को चिट्ठी भी लिखी है, कुछ दूसरी चीज़ों के लिए भी चिट्ठी लिखी है, कुछ रियायतों की मांग की है। तो ये चीज़ें हमें बताती हैं कि अलग-अलग राज्यों में क्या सिचुएशन क्रिएट हो गई हैं।
अभी जिस खबर की मैं चर्चा कर रहा था उसमें ये कि जो मुकेश अंबानी हैं, उन्होंने अपने उपक्रमों से ऑक्सीजन की सप्लाई की चेन जो है बना दी है और वो मुफ्त में ऑक्सीजन उपलब्ध करवा रहे हैं। अब जरा याद करिए, कुछ पॉलिटिकल पार्टियों के नेता किस तरीके से अडानी को, अंबानी को कोसते रहते हैं। अब जबकि आपातकाल की स्थिति है, हेल्थ इमरजेंसी की स्थिति है, तब कौन काम आ रहा है देश के मरीजों के, पीड़ितों के? बड़ी आसानी से हम लोग अपने पॉलिटिकल स्कोर करने के लिए इस तरह के आरोप किसी पर भी लगा देते हैं और बिना किसी सबूत के लगा देते हैं, शायद एक पल के लिए सोचते भी नहीं हैं। पर न केवल इस फ्रंट पर हम लोगों को थोड़ी समझदारी दिखाने की ज़रूरत है, बल्कि जो सिचुएशन क्रिएट हो गई हैं इनको कैसे संभाला जाए, कैसे और ज़्यादा लोग इसकी चपेट में नहीं आने पाएँ, ये चीज़ें, ये चेन किसी तरीके से टूट जाए, इसके लिए क्या सबकी जिम्मेदारी नहीं बनती है कि वो जो हैं इसमें सहयोग करें? और सहयोग किस तरीके से करेंगे? बहुत ज़रूरी होने पर ही अपने घर से निकलें, बहुत ज़रूरी होने पर ही किसी से मिलें और बहुत ज़रूरी होने पर ही मार्केट वगैरह में जाएं खरीदारी के लिए। 10 दिन के, 15 दिन के सामान तो आम तौर पर घरों में होते हैं, जो एक मध्यम आय वर्गीय फैमिली होती है उसमें होते ही हैं। तो हर चीज़ के लिए बार बार मार्केट जाना, दुकानों पर जाना, ख़रीदारी करना, या जो सिचुएशन हमने लॉकडाउन के समय भी देखी थी जब थोड़ी सी ढील दी गई थी, गाड़ी उठा करके केवल सैर सपाटे के लिए या घूमने के लिए निकल जाना, वो सिचुएशंस जब तक आप कंट्रोल नहीं करेंगे, जब तक आप खुद पर कंट्रोल नहीं करेंगे, तब तक ये चैन टूटने वाली नहीं है।
और जो सिचुएशंस क्रिएट हुई हैं, अब तरह तरह के आरोप तराशी का काम शुरू हो गया है। मैं तो सोशल मीडिया पर देख रहा था कि कुछ लोग उन रैलियों को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं जो चुनाव के समय आयोजित की गई या की जा रही हैं। अभी भी 4 चरण का मतदान बाकी है, जिनमें से एक चरण का मतदान तो 17 तारीख को ही है, आज 15 तारीख है। 72 घंटे पहले पश्चिम बंगाल में चुनाव प्रचार बंद कर दिया गया था, लेकिन अभी 3 चरणों का चुनाव प्रचार भी बचा है, रैलियां भी बची हैं, डोर टू डोर संपर्क भी बचा है, रोड शो भी बचे हुए हैं। तो एक परसेप्शन क्रिएट किया जाता है सोशल मीडिया के जरिए। रैलियों के फोटो किनके लगाए जा रहे हैं, ये जरा गौर से देखिए। क्या रैलियां सिर्फ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की हैं या रोड शो केवल अमित शाह ने किए हैं? कोई पीछे नहीं था। केरल हो, असम हो, तमिलनाडु हो, पुडुचेरी हो, पश्चिम बंगाल भी हो, सभी राजनीतिक दलों के नेताओं ने रैलियां की हैं और सभी रैलियों में, सभी रोड शो में, सभी डोर टू डोर कैंपेन में सब ने मर्यादाएं लांघी हैं। कोरोना का जो प्रोटोकॉल था, चुनाव आयोग के जो दिशा निर्देश थे, जो गाइडलाइंस थी, सब ने उनका उल्लंघन किया है। सबकी रैलियों में लोग बिना मास्क के सुनने के लिए नेताओं को पहुंचे हैं। अगर जिम्मेदार हैं तो सब हैं, केवल मोदी या शाह की बात नहीं है। वो ममता बनर्जी भी हैं, वो राहुल गांधी भी हैं, वो वामपंथी भी हैं, अलग अलग पार्टियों के सारे नेता जिम्मेदार हैं। और ममता बनर्जी ने आज दिन में कहा कि साहब, जो 4 चरण का मतदान अब बचा है, इसको अब एक ही चरण में खत्म कर दिया जाए। तो इसके लिए क्या चुनाव आयोग या हमारी जो मशीनरी है, जो हमारी सुरक्षा एजेंसियां हैं, जो सिचुएशन चौथे फेज में कूच बिहार में देखने को मिली कि टीएमसी के समर्थकों ने ही उस पर सीआईएसएफ के जवानों पर अटैक किया और न केवल अटैक किया बल्कि उनके हथियार छीनने की कोशिश की। तो ऐसी सिचुएशंस अगर आप एक साथ बचे हुए 4 चरणों के चुनाव एक ही चरण में कर देंगे तो वैसी सिचुएशन क्रिएट नहीं होंगी, इस बात की क्या गारंटी है?
तो पॉलिटिकल पार्टी के नेताओं को थोड़ा सोच समझ करके इस तरह के बयान देने चाहिए। क्या सब लोग इसके लिए तैयार हैं? क्या ममता बनर्जी और दूसरी पॉलिटिकल पार्टियां इस बात की गारंटी देंगी कि उनके कार्यकर्ता हिंसक नहीं होंगे या अपनी मनमर्जी चलाने की कोशिश नहीं करेंगे या बूथों पर कैप्चरिंग करने की कोशिश नहीं करेंगे या दूसरी पार्टियों के जो कार्यकर्ता हैं, जो समर्थक हैं, उनको वोट देने से नहीं रोकेंगे? बहुत सारे सवाल हैं। ये सारी सिचुएशंस जो क्रिएट हुई हैं, इसमें इन सब का कंट्रीब्यूशन है। इसके बावजूद के कोरोना चल ही रहा था, लोग अलग अलग राज्यों में संक्रमित हो ही रहे थे और कुछ राज्यों में तो हालात बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल थे, उस समय भी थे, आज भी हैं। अब और राज्य भी क्रिटिकल होते हुए दिखाई दे रहे हैं। उत्तर प्रदेश जैसा सूबा जो थोड़ा बचा हुआ लग रहा था, अब वहाँ भी सिचुएशन कितनी ख़राब होती जा रही है। एक दिन में कितने कितने लोग सामने आ रहे हैं। आज का ही अगर आंकड़ा देखें तो पूरे देश में आज अकेले 24 घंटे में 1,97,865 लोग अब तक संक्रमित हो चुके हैं। 24 घंटे के भीतर करीब करीब 2 लाख। और जो टोटल पूरे देश में अब तक संक्रमितों का आंकड़ा है वो 1,42,68,963 का है। इसी तरीके से अगर आप देखें कि एक्टिव केस कितने हैं पूरे देश में, तो आज की तारीख में जो ये 1,97,865 नए केस आए हैं, इनको मिलाकर के अब 15,58,292 संक्रमित इस देश में हैं। हालांकि रिकवर्ड भी हुए हैं, 1,25,30,660 रिकवर हुए हैं और आज भी 1,04,507 लोग रिकवर हुए हैं। लेकिन मरने वालों का आंकड़ा हमें भूलना नहीं चाहिए। 1,74,172 लोगों की डेथ हो चुकी है अब तक, और आज में ही 1,019 लोगों की डेथ हुई है। अगर हम सबसे ज़्यादा संक्रमित राज्यों की बात करें तो महाराष्ट्र में सिचुएशन सबसे वर्स्ट है। महाराष्ट्र में अब तक 36,39,855 लोगों को कोविड-19 हो चुका है, 36,39,000 लोगों को। आज में महाराष्ट्र में 61,695 लोग संक्रमित होकर के सामने आए हैं।
और अकेले पुणे में 9,961 नए आए हैं। अकेले मुंबई में 8,209 आए हैं। ठाणे में 6,177 आए हैं। नागपुर में 7,000 से ऊपर आए हैं। नासिक में 4,000 से ऊपर आए हैं। तो ये सिचुएशन तो केवल महाराष्ट्र की है। और उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश में आज में 22,339 लोग संक्रमित हुए हैं और ये आंकड़ा टोटल मिलाकर के उत्तर प्रदेश में 7,66,360 पहुंच गया है। तीसरे नंबर पर दिल्ली है, जहां आज 16,699 लोग सामने आए हैं, संक्रमित हुए हैं। और यहाँ भी जो संक्रमितों का आंकड़ा है वो 8 लाख के पास पहुंच रहा है। 7,84,000 से ज़्यादा लोग अब तक संक्रमित हो चुके हैं। फिर कर्नाटक, जहां आज 14,000 से ज़्यादा लोग सामने आए हैं। मध्य प्रदेश में 10,000 से ज़्यादा नए संक्रमित, गुजरात में 8,000 से ज़्यादा, केरल में भी 8,000 से ज़्यादा, तमिलनाडु में करीब करीब 8,000, वेस्ट बंगाल में जहां चुनाव हो रहा है वहां भी 6,769 नए केस सामने आए हैं। राजस्थान में भी करीब करीब 6,750 नए आए हैं। बिहार में 6,000 से ज़्यादा, हरियाणा में करीब करीब 6,000 नए मरीज सामने आए हैं। आंध्र प्रदेश में भी 5,000 से ज़्यादा, पंजाब में 4,311, तेलंगाना में भी 3,307, इसी तरह उड़ीसा में करीब 3,000, उत्तराखंड में 2,000 से ज़्यादा, जम्मू कश्मीर में 1,000 से ज़्यादा, हिमाचल प्रदेश में 1,000 से ज़्यादा। तो यह सिचुएशन कोई ऐसी नहीं है कि आप ये सोच लें कि साहब ईश्वर सब ठीक करेगा। जब तक आप लोग खुद एहतियात नहीं बरतेंगे तब तक ये नहीं होगा। और ये एहतियात अपने स्तर पर बरतना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि हम लोग कहीं जाने अनजाने में इसको फैलाने के भागीदार तो नहीं बने हुए हैं। और जो सिचुएशंस हैं वो सबके सामने हैं। हमारा सिस्टम कितना संवेदनशील है या उसके पास कितने संसाधन हैं, और अगर संसाधन हैं तो जो खबरें अलग अलग राज्यों से आ रही हैं कि अस्पतालों में लोगों को बेड नहीं मिल रहे हैं, ऑक्सीजन की कमी है, वेंटिलेटर नहीं मिल रहे हैं, ये अपने आप में बेहद चिंताजनक और भयावह स्थिति है। ये और ज़्यादा विकराल ना हो, इसके लिए भी बहुत ज़रूरी है कि इस चैन को किसी तरीके से तोड़ा जाए। और ये आप लोग अपने ऊपर अंकुश करके तोड़ सकते हैं। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।